हेलो, इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि वेब पेज में image को कैसे इंसर्ट किया जाता है, image टैग के एट्रीब्यूट्स कौन-कौन से होते हैं, जैसे alt, width, height, align, border आदि। इन सभी एट्रीब्यूट्स को कैसे यूज़ किया जाता है, इसके बारे में इस वीडियो में डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम इसकी डेफिनेशन जानेंगे। इंसर्ट image, तो इसको लिखा जाता है img tag में इन html। तो इसकी डेफिनेशन है, image हमारे वेब पेज को ज़्यादा आकर्षक और सुंदर बनाती है। रीडर भी बिना फोटो के साथ बनाए गए वेब पेज की तुलना में फोटो के साथ बनाए गए ब्लॉग पोस्ट को ज़्यादा पसंद करते हैं, इसलिए html में image एलिमेंट को जोड़ा गया है। image एलिमेंट का उपयोग html डॉक्यूमेंट में पिक्चर इंसर्ट करने के लिए किया जाता है। image टैग द्वारा image को डिफाइन किया जाता है। image टैग एक एम्प्टी html tag होता है जिसका कोई साथी टैग यानी क्लोजिंग टैग नहीं होता है। जैसे बी आर एम्प्टी टैग होता है, वैसे ही img empty tag होता है। एक html डॉक्यूमेंट में विभिन्न फॉर्मेट में image को इंसर्ट किया जाता है। आप PNG, JPEG, GIF आदि फॉर्मेट में फ़ोटो को जोड़ सकते हैं। हम जिस भी फॉर्मेट में image को यूज़ करना चाहते हैं उस फॉर्मेट को हमें बताना पड़ता है। इसके बाद है html image का सिंटैक्स। तो इसका सिंटैक्स है, image का ये सिंटैक्स यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ है सबसे पहले img, इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है src, ये सोर्स एट्रीब्यूट है। तो यहाँ पे हम डबल क्वाटेशन में फाइल का पाथ लिखेंगे कि हमारी फाइल कहाँ पे है, उसको हम यहाँ पे लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम सम एट्रीब्यूट्स यूज़ करेंगे। तो ये image एलिमेंट का सिंटैक्स है। image सिंटैक्स में दो चीज़ें महत्वपूर्ण होती हैं। पहला img, ये देखो यहाँ पे हमने img लिखा हुआ है। image को इंसर्ट करने के लिए यहाँ पे img tag हम यूज़ करेंगे, और दूसरी src attribute, और ये जो है src attribute है। img tag ये तो अन्य ओपनिंग html tag की तरह कार्य करता है, लेकिन इस टैग में src attribute बहुत ही उपयोग और महत्वपूर्ण होता है। इस एट्रीब्यूट का काम डॉक्यूमेंट में image पाथ को डिफाइन करना होता है। आप जिस image को अपने वेब पेज में जोड़ना चाहते हैं उस पिक्चर का full URL double quotation mark, ये देखो यहाँ पे डबल क्वाटेशन मार्क, इसके बीच में हम पाथ नेम लिखेंगे ताकि image विशेष हमारे डॉक्यूमेंट में डाउनलोड हो सके। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है image एलिमेंट के साथ कॉमनली यूज्ड होने वाले एट्रीब्यूट्स के नाम और उपयोग। तो पहला एट्रीब्यूट है src। इस एट्रीब्यूट का उपयोग image के सोर्स यानी यूआरएल को डिफाइन करने के लिए किया जाता है। इसके बाद है alt, इस एट्रीब्यूट से image के बारे में बताने के लिए किया जाता है। इसके बाद है स्टाइल एट्रीब्यूट। स्टाइल एट्रीब्यूट से image पर सीएसएस रूल्स को अप्लाई किया जाता है।
इसके बाद है Width एंड Height एट्रीब्यूट। ये दोनों एट्रीब्यूट्स अलग अलग उपयोग किए जाते हैं। इनके द्वारा Images Width और Height को डिफाइन किया जाता है। इसके बाद है Align attribute, इसके द्वारा Images अलाइनमेंट को डिफाइन किया जाता है। इसके बाद है Border attribute, Images Border को Border एट्रीब्यूट से डिफाइन किया जाता है। इसके बाद है टाइटल, Images को टाइटल देने के लिए इस एट्रीब्यूट का उपयोग किया जाता है। इसके बाद यहाँ पे दिया गया Images के लिए अल्टरनेटिव टेक्स्ट लिखना। Images के लिए अल्टरनेटिव टेक्स्ट लिखने के लिए Alt एट्रीब्यूट का उपयोग किया जाता है। इसे Images डिफाइन करते समय src attribute की तरह हमेशा यूज़ करना चाहिए, क्योंकि जब किसी कारणवश Images डिस्प्ले नहीं होती है तब ये अल्टरनेटिव टेक्स्ट ही यूज़र को दिखाई देता है। इसके अलावा स्क्रीन रीडर्स, सर्च इंजन्स आदि के लिए भी अल्टरनेटिव टेक्स्ट लिखना ज़रूरी है, क्योंकि ये Images को देख नहीं सकते हैं, ये तो सिर्फ पढ़ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे अल्टरनेटिव टेक्स्ट को यूज़ कैसे किया जाता है, इसका यहाँ पे सिंटैक्स दिया गया है। तो ये देखो, सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है img, इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है src, इसके बाद लिखा हुआ है इक्वल टू, इसके बाद यहाँ पे फाइल नेम लिखा हुआ है flower two dot J P G. तो ये फ्लावर टू जो Images है ये किस फॉर्मेट में है, जेपीजी। तो जेपीजी फॉर्मेट में है तो हमें यही यहाँ पे लिखना पड़ेगा डॉट जेपीजी। अगर ये फाइल नेम है और यहाँ पे डॉट जेपीजी की जगह अगर हम यहाँ पे लिख देते हैं पीएनजी और फाइल जो है जेपीजी में है, तो यहाँ पे ये डिस्प्ले नहीं करेगा, क्योंकि हमने फाइल फॉर्मेट जो है वो गलत लिख दिया है। तो उस कंडीशन में हमें क्या डिस्प्ले करेगा, ये देखो अल्टरनेटिव टेक्स्ट, ये जो हमने लिखा हुआ है Alt में, alt is equal to Yashpal tech, ये मैंने अपने चैनल का नाम लिखा हुआ है। तो ये यहाँ पे हमें डिस्प्ले करेगा। अगर हमने ये फाइल नेम गलत लिख दिया है या यहाँ से फाइल नेम हमने डिलीट कर दिया है तो उस केस में हमें अल्टरनेटिव टेक्स्ट हमें डिस्प्ले करेगा जो हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। ये देखो Alt is equal to ये हमें डिस्प्ले करेगा। इसको आगे हम प्रैक्टिकली डिटेल में जानेंगे। इसके बाद है Images की Width और Height सेट करना। आप Images Width और Height को सीएसएस या फिर स्टाइल एट्रीब्यूट के द्वारा भी सेट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको Width और Height एट्रीब्यूट का उपयोग कर रहे हैं। तो ये देखो यहाँ पे हमने इस सिंटैक्स में Images की Width और Height को सेट किया हुआ है। ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है हमने img, इसके बाद यहाँ पे सोर्स एट्रीब्यूट src, यहाँ पे हमने फाइल नेम लिखा हुआ है flower two dot J P G. इसके बाद ये जो फाइल नेम है इसकी यहाँ पे Height और Width को सेट किया हुआ है। Width है यहाँ पे 100 पिक्सल और Height है यहाँ पे 50 पिक्सल। हमने यहाँ Images Width और Height को पिक्सल में डिफाइन किया है।
आप चाहें तो परसेंटेज, पॉइंट्स, इसके अलावा भी कई अन्य यूनिट्स में सेट कर सकते हैं। Image Align attribute द्वारा डिफाइन किया जाता है। बाय डिफ़ॉल्ट Image हमें बाईं तरफ दिखाई देती है, लेकिन Align attribute से आप एक Image को राइट और सेंटर में भी शो करवा सकते हैं। यहाँ पे ये Image एलिमेंट का एट्रीब्यूट है। सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है img, इसके बाद यहाँ पे src is equal to यहाँ पे फाइल नेम दिया गया है। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है align is equal to centre. तो इसका मतलब ये है कि जो Image, जैसे Image लेफ्ट साइड में है तो वो Image जो होगी वो यहाँ पे सेंटर में आ जाएगी। अगर हम यहाँ पे लिखेंगे align is equal to right, तो जो Image यहाँ पे सेंटर में है वो राइट साइड हो जाएगी। अगर यहाँ पे हम लिखेंगे align is equal to left, तो जो राइट साइड Image है वो यहाँ पे लेफ्ट साइड आ जाएगी। को भी आगे हम प्रैक्टिकली डिटेल में जानेंगे। इसके बाद है Image Border को सेट करना। Image Border को सेट करने के लिए Border एट्रीब्यूट का इस्तेमाल किया जाता है। आप एक Image के लिए इस प्रकार Border सेट कर सकते हैं। यहाँ पे ये Image Border एट्रीब्यूट का सिंटैक्स है। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है img, इसके बाद यहाँ पे src लिखा हुआ और यहाँ पे लिखा हुआ है डबल क्वाटेशन में file name flower two dot J P G. इसके बाद ये जो फाइल नेम है इसका हमने यहाँ पे Border सेट कर दिया है कि इस Image का जो Border आएगा border is equal to three, तो इस Image का जो Border आएगा उसका जो साइज़ आएगा वो थ्री आएगा। यहाँ पे हमने नोटपैड को ओपन किया हुआ है और इस नोटपैड प्रोग्राम में हम Image को इंसर्ट करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हमने लिखा हुआ है HTML tag, इसके बाद हेड टैग को स्टार्ट किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे टाइटल टैग लिखा हुआ है और यहाँ पे लिखा हुआ है वर्किंग विद Images. इसके बाद टाइटल टैग को बंद किया हुआ है, हेड टैग को बंद किया हुआ है और यहाँ पे बॉडी टैग को स्टार्ट किया हुआ है और यहाँ पे लिखा हुआ है एच वन, ये टैग यहाँ पे यूज़ किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे सेंटर टैग यूज़ किया हुआ है, यहाँ पे सेंटर लिखा हुआ है कि ये जो कंट्रोलिंग Images ये सेंटर में आए, तो हमने यहाँ पे सेंटर टैग यूज़ किया हुआ है। और फिर इसके बाद यहाँ पे हमने एच वन टैग को बंद कर दिया है और सेंटर टैग को बंद कर दिया है। इसके बाद फिर हमने यहाँ पे सेंटर टैग को यूज़ किया हुआ है कि ये यहाँ पे जो Image इंसर्ट होके आए वो सेंटर में आए। तो इसके बाद यहाँ पे हमने img ये टैग लिखा हुआ है। img tag का यूज़ तब होता है जब हम Image को इंसर्ट करते हैं। इसके बाद यहाँ पे src attribute use किया हुआ है जिसको सोर्स एट्रीब्यूट बोला जाता है, ये यहाँ पे हमने लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे इक्वल टू लिखा हुआ है। तो यहाँ पे डबल क्वाटेशन में हम यहाँ पे फाइल नेम लिखेंगे कि हमारी फाइल कहाँ पे है, किस फोल्डर के अंदर है, वो यहाँ पे हम फाइल का पाथ यहाँ पे लिखेंगे। इसके बाद ये देखो ये डेस्कटॉप पे एक फोल्डर है, ये देखो Images नाम का एक फोल्डर है। इस फोल्डर के अंदर एक Image फाइल है, ये देखो इसको ओपन करके देखते हैं। ये फोल्डर इसको ओपन किया तो ये देखो फोल्डर को ओपन करने के बाद यहाँ पे फोल्डर के अंदर यहाँ पे फाइल पड़ी हुई है जिसका नेम है फ्लावर टू। तो फ्लावर टू यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये देखो ऊपर लिखा हुआ है Images, ये इसका यूआरएल है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये पूरा यूआरएल, पूरा एड्रेस आ जाएगा। यहाँ पे हम इसको कॉपी करेंगे। ये देखो इसको कॉपी किया। कॉपी करने के बाद यहाँ पे डबल क्वाटेशन यहाँ पे इसके बीच में क्लिक करेंगे। क्लिक किया, इसके बीच में फिर राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे ये फाइल का एड्रेस आ गया और यहाँ पे लास्ट में हम कर्सर रखेंगे Images के यहाँ पे लास्ट में और यहाँ पे लगाएंगे बैकवर्ड स्लैश। ये बैकवर्ड स्लैश लगाया। लगाने के बाद यहाँ पे हम फाइल नेम लिखेंगे। तो फाइल नेम क्या है यहाँ पे, फ्लावर टू। फ्लावर टू के बाद हम इसकी एक्सटेंशन लगाएंगे कि ये जो है किस फाइल फॉर्मेट में है। तो इसकी एक्सटेंशन को देखने के लिए हम इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और इसकी यहाँ पे प्रॉपर्टी चेक करेंगे। यहाँ पे प्रॉपर्टी पे क्लिक किया। प्रॉपर्टी पे क्लिक करने के बाद ये डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे ये देखो टाइप ऑफ फाइल यहाँ पे लिखा हुआ है जेपीजी फाइल। तो ये जो फाइल है फ्लावर टू, ये जेपीजी फाइल है। इसको यहाँ पे बंद करेंगे। इसके बाद ये देखो Images के बाद बैकवर्ड स्लैश और यहाँ पे हम लिखेंगे फ्लावर टू। ये फ्लावर टू लिखा। इसके बाद इसका फाइल फॉर्मेट लिखेंगे। तो ये किस फाइल फॉर्मेट में है, जेपीजी। तो यहाँ पे डॉट जेपीजी लिखेंगे। ये जेपीजी लिखा। तो ये हमने यहाँ पे सेट कर दिया है कि हमारी जो फाइल है डेस्कटॉप पे है, Images फोल्डर के अंदर है और उसका नेम क्या है, ये देखो यहाँ पे नेम लिखा हुआ है फ्लावर टू डॉट जेपीजी, ये नेम है। तो इसको यहाँ पे करने के बाद अब हम इसको देखेंगे। तो देखने के लिए हम क्या करेंगे, फाइल टैब पे जाएंगे और इसको यहाँ पे सेव एज कर देंगे। सेव एज पे क्लिक करने के बाद कहाँ पे इसको सेव करना है, डेस्कटॉप पे। डेस्कटॉप पे क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे फाइल नेम लिखेंगे। तो हमने यहाँ पे फाइल नेम लिखा A S D dot H T M L, ये फाइल नेम लिखा। इसके बाद यहाँ पे हम इसको सेव कर देंगे। सेव करने के बाद ये देखो डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में ये फाइल यहाँ पे आ जाएगी डेस्कटॉप पे ए एस डी। इसको यहाँ पे हम ओपन करेंगे। तो फाइल को ओपन करने के बाद ये देखो यहाँ पे कंट्रोलिंग Images, ये हमने कहाँ पे लिखा था, ये देखो यहाँ पे लिखा था कंट्रोलिंग Images. तो यहाँ पे हमने एच वन का यूज़ किया हुआ और सेंटर का यूज़ किया हुआ है। तो ये कंट्रोलिंग Images जो है वेब पेज के सेंटर में आ गई है और एच वन साइज़ में आ गई है। इसके बाद हमने यहाँ पे Image को इंसर्ट किया हुआ है। तो Image कहाँ पे थी, डेस्कटॉप पे थी। किस फोल्डर के अंदर थी, Images फोल्डर के अंदर थी। इसके बाद फाइल का नेम क्या था, फ्लावर टू। ये देखो फ्लावर टू। तो ये फ्लावर टू Image यहाँ पे इंसर्ट होके आ गई है और ये सेंटर में आ गई है क्योंकि हमने यहाँ पे लिखा है सेंटर और यहाँ पे सेंटर को बंद किया हुआ है। तो ये जो Image है ये सेंटर में आ गई है। तो इस तरह से हम Image को यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि जो हमारी Image है वो फोल्डर के अंदर नहीं है, वो सीधी डेस्कटॉप पे रखी हुई है, तो उसको अगर हम यहाँ पे इंसर्ट करना चाहते हैं तो हम सीधा फाइल नेम लिखेंगे। तो इसको करने के लिए यहाँ पे इसको डिलीट करते हैं पहले।
ये इसको डिलीट किया। ये डिलीट करने के बाद इसको यहाँ पे मिनिमाइज़ करेंगे। इसके बाद ये देखो, ये डेस्कटॉप है और यहाँ पे दो Images है। ये देखो फ्लावर वन, एक Images यहाँ पे ये दी गई है, एक है यहाँ पे फ्लावर थ्री। तो ये दो Images है। इन दो Images को अगर हम इंसर्ट करने जाते हैं तो हम डायरेक्ट यहाँ पे फाइल नेम लिखेंगे और वो इसके बाद इसका फाइल फॉर्मेट लिखेंगे कि इसका फाइल फॉर्मेट किस फॉर्मेट में है, जेपीजी में है, पीएनजी में है या किस फाइल फॉर्मेट में है वो लिखेंगे। तो पहले इसका फाइल फॉर्मेट चेक करेंगे, फ्लावर वन का क्या है, तो यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टी में जाएंगे। ये देखो टाइप ऑफ फाइल जेपीजी। तो ये जो फ्लावर वन नाम की जो फाइल है ये जेपीजी फाइल फॉर्मेट में है। तो इसको यहाँ पे बंद करते हैं, ये बंद किया। इसके बाद फ्लावर थ्री, इसका भी फाइल फॉर्मेट हम चेक करेंगे। इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और इसकी प्रॉपर्टी चेक करेंगे। तो ये देखो टाइप ऑफ फाइल, तो ये किस फाइल फॉर्मेट में है, ये भी जेपीजी फाइल फॉर्मेट में है। तो इन दोनों फाइलों का जो फाइल फॉर्मेट है वो जेपीजी है। इसके बाद यहाँ पे इसको बंद करते हैं। ये डबल क्वाटेशन के बीच में लिखेंगे फ्लावर वन। ये फ्लावर वन हमने फाइल नेम लिखा। इसके बाद इसका फाइल फॉर्मेट लिखेंगे। तो इसका फाइल फॉर्मेट है जेपीजी, ये जेपीजी फाइल फॉर्मेट लिखा और इसके बाद यहाँ पे इसको सेव कर देंगे। ये सेव पे क्लिक किया। सेव पे क्लिक करने के बाद इसको यहाँ पे हम ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद ये देखो फ्लावर वन, यहाँ पे फ्लावर वन फाइल नेम है। तो ये जो फाइल नेम है यहाँ पे ये इंसर्ट होके आ जाएगी। इसके बाद जो सेकंड Images है उसको हम यहाँ पे नीचे इंसर्ट करने जाते हैं। तो हम यहाँ पे एंटर ये प्रेस किया। इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे एच वन और यहाँ पे लिखेंगे सेकंड Images. ये सेकंड Images लिखा। इसके बाद यहाँ पे ब्रेक कमांड यूज़ करेंगे। इसके बाद फिर एंटर दबाएंगे और ये जो ऊपर Images है ये देखो, ये सारा इसको कॉपी करेंगे। ये सारी ये कॉपी की। इसके बाद यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। ये पेस्ट की। पेस्ट करने के बाद ये फ्लावर वन, ये Images यहाँ पे ये दी गई है। इसके बाद यहाँ पे फ्लावर थ्री, ये Images हम यहाँ पे इसके नीचे यहाँ पे इंसर्ट करेंगे। तो यहाँ पे फाइल नेम लिखेंगे फ्लावर और यहाँ पे वन की जगह हम यहाँ पे लिखेंगे, ये इसको मिटाया और यहाँ पे लिखेंगे थ्री। लिखने के बाद हम इसको सेव करेंगे, फाइल पे जाएंगे और यहाँ पे इसको सेव कर देंगे। सेव करने के बाद इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद ये देखो यहाँ पे हमारे पास दो Images आ जाएंगी। ये देखो ये जो Images है यहाँ पे ये देखो फ्लावर वन, ये Images है फ्लावर वन, और ये जो नीचे आई हुई है Images यहाँ पे फ्लावर थ्री, तो ये जो Images है ये फ्लावर थ्री, ये Images यहाँ पे आ गई है। इसके बाद यहाँ पे हम Alt एट्रीब्यूट का यूज़ करेंगे। इसको यहाँ पे मैक्सिमाइज़ करेंगे। कभी-कभी हमारे पास यहाँ पे फाइल नेम गलत लिख दी या फाइल नेम को यहाँ से डिलीट कर दिया है, तो उस सिचुएशन में हमारे पास क्या यहाँ पे लिखा हुआ है तो उसको बोला जाता है अल्टरनेटिव टेक्स्ट।
तो इसको यूज़ करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे लास्ट में और यहाँ पे लिखेंगे Alt. ये Alt लिखा, Alt लिखने के बाद यहाँ पे इक्वल टू लिखेंगे, डबल क्वाटेशन में हम यहाँ पे लिखेंगे अल्टरनेटिव टेक्स्ट। तो यहाँ पे अल्टरनेटिव टेक्स्ट पे मैं अपने चैनल का नाम लिखूंगा Yashpal Tech। ये मैंने अपने चैनल का नाम लिखा। अगर यहाँ पे फाइल का नेम डिलीट हो जाता है या यहाँ पे फाइल का नेम हमने गलत लिखा हुआ है तो उस सिचुएशन में हमें क्या दिखाई दे, अल्टरनेटिव टेक्स्ट। तो यहाँ पे अल्टरनेटिव टेक्स्ट जो है यहाँ पे ये लिखा हुआ है Yashpal Tech. तो हमने यहाँ पे फर्स्ट image के लिए सेट कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे फ्लावर वन हमने यहाँ पे फाइल नेम लिखा हुआ है, तो वन को यहाँ पे हम इसको डिलीट कर देते हैं। ये देखो वन को डिलीट किया तो ये फाइल नेम हमने यहाँ पे सही नहीं लिखा हुआ है क्योंकि हमने यहाँ से वन को डिलीट कर दिया है। तो इस सिचुएशन में हमें क्या दिखाई देगा, यहाँ पे केवल ये टेक्स्ट दिखाई देगा जिसको बोला जाता है अल्टरनेटिव टेक्स्ट। इसको करके देखते हैं, यहाँ पे फाइल पे जाते हैं और इसको यहाँ पे सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद जब हम यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करेंगे तो ये देखो यहाँ से ये image जो है यहाँ से हट जाएगी और यहाँ पे आ जाएगा अल्टरनेटिव टेक्स्ट में जो हमने लिखा हुआ है ये यहाँ पे आ जाएगा। ये इसको करके देखते हैं, यहाँ पे इसको रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो ये image यहाँ पे हट गई है और जो हमने यहाँ पे अल्टरनेटिव ये देखो Alt में हमने जो यहाँ पे लिखा हुआ है ये यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे केवल मेरी चैनल का नाम आ रहा है Yashpal Tech, बाकी जो image है यहाँ से हट गई है। तो इस तरह से यहाँ पे Alt एट्रीब्यूट को यूज़ किया जाता है। इसके बाद फिर हम यहाँ पे इसको image को वापस लाते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे फ्लावर यहाँ पे लिखेंगे वन और यहाँ पे अल्टरनेटिव टेक्स्ट इसको यहाँ से डिलीट कर देते हैं। ये डिलीट किया, डिलीट करने के बाद फिर हम इसको यहाँ पे दोबारा सेव करेंगे। ये सेव किया, सेव करने के बाद इसको रिफ़्रेश करेंगे। रिफ़्रेश करने के बाद फिर से ये image यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे हम Border एट्रीब्यूट का यूज़ करेंगे। तो ये फर्स्ट image है, इसके लिए भी Border सेट करेंगे और ये सेकंड image है, इसके लिए भी Border सेट करेंगे। तो Border को सेट करने के लिए हमने यहाँ पे फाइल नेम लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे Border, ये Border लिख दिया। इसके बाद यहाँ पे इक्वल टू लिखेंगे और यहाँ पे वैल्यू सेट कर देंगे। तो यहाँ पे हमने वैल्यू लिखी ट्वेंटी। ये नीचे जो image है फ्लावर थ्री, इसके लिए भी Border सेट करेंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे Border, ये Border लिखा। इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे इक्वल टू और इस image का Border जो है टेन रखेंगे। तो यहाँ पे हमने वैल्यू लिखी टेन। तो जब हम इसको सेव करेंगे और इसको रिफ़्रेश करेंगे तो क्या होगा, ये जो image है इसका जो Border है वो ज़्यादा आएगा, ट्वेंटी साइज़ का आएगा, और ये जो नीचे image है इसका जो Border है ये टेन आएगा। तो इसको करके देखते हैं, फाइल पे गए, यहाँ पे इसको सेव किया। सेव करने के बाद इसको रिफ़्रेश करेंगे।
ये रिफ़्रेश किया। रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो हमने जो Border सेट किया था, ये देखो फ्लावर वन डॉट जे इसका जो Border है ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी Border आ गया। ये देखो ट्वेंटी Border है। और ये जो सेकंड Images है, ये देखो फ्लावर थ्री, ये जो Images है इसका जो Border हमने लिखा हुआ है ये टेन लिखा हुआ है। तो ये देखो ये जो Border है ये टेन Border है। तो इस तरह से Images का हम Border सेट कर सकते हैं। इसके बाद Images का जो अगला एट्रीब्यूट है वो है Width एंड Height. अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो फर्स्ट वाली Images है, ये जो Images है इसकी जो Width है और Height है वो जो हम भरे उस हिसाब से आए, तो इसको कैसे करेंगे? तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे पहले Border को यहाँ से हटाएंगे। यहाँ पे इसको हटाया। ये जो फ्लावर वन Images है इसकी हम Width और Height अपने हिसाब से रखेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम Width एट्रीब्यूट यूज़ करेंगे। यहाँ पे हम Width की वैल्यू सेट करेंगे इक्वल टू, यहाँ पे हमने लिखा 150। इसके बाद यहाँ पे हम Images की Height सेट करेंगे। तो यहाँ पे हमने लिखा Height और यहाँ पे हम वैल्यू सेट करेंगे 150। तो ये देखो ये जो Images है, ये फर्स्ट वाली Images है, इसकी हमने Width सेट कर दी है 150 और Height जो है इसकी सेट कर दी है 150। इसके बाद हम फाइल पे जाएंगे और यहाँ पे इसको सेव कर देंगे। ये सेव कर दी। सेव करने के बाद जब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे तो ये जो फर्स्ट Images है, ये देखो फ्लावर वन, ये फ्लावर वन Images है, इसकी जो Width है वो 150 आ जाएगी और इसकी जो Height है 150 आ जाएगी। इसको करके देखते हैं। यहाँ पे इसको रिफ़्रेश किया। रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो इसकी जो Width है और Height है ये 150 हो गई जो हमने यहाँ पे भरी हुई है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो Images है इसकी Width और Height यहाँ पे कम है तो हम इसको चेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे 150 की जगह अगर हम इसको बढ़ाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जैसे 300 Width करेंगे और 300 इसकी Height करेंगे। तो यहाँ पे 150 की जगह हम लिखेंगे 300 और यहाँ पे Height में हम लिखेंगे 300। ये 300 लिखा। लिखने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे, ये सेव पे क्लिक किया। सेव पे क्लिक करने के बाद जब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे, ये जो Images की Height और Width है ये ज़्यादा हो जाएगी। इसको रिफ़्रेश करके देखते हैं। ये देखो यहाँ पे इसको रिफ़्रेश किया। रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो Images की Width है 300 हो गई है और Height है ये भी 300 हो गई है। तो जैसे जैसे हम यहाँ पे Width और Height को बढ़ाएंगे ये Images की Width और Height यहाँ पे बढ़ती जाएगी, या जैसे जैसे हम इसको यहाँ पे कम करेंगे तो Images की Width और Height यहाँ पे कम होती जाएगी। इसके बाद आगे हम Align attribute को करेंगे। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो Images है ये यहाँ पे राइट साइड में आ जाए और ये जो Images है ये सेंटर की जगह यहाँ पे लेफ्ट साइड में आ जाए, तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे Align एट्रीब्यूट का यूज़ करेंगे। तो इसको यहाँ पे करके देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे Width और Height इसको यहाँ से डिलीट करते हैं। ये देखो यहाँ से इसको डिलीट किया। डिलीट करने के बाद ये फर्स्ट जो image है, ये फ्लावर वन, ये जो फ्लावर वन है इसको हम यहाँ पे राइट साइड रखेंगे और ये जो फ्लावर थ्री है, ये जो फ्लावर थ्री image है इसको हम लेफ़्ट साइड करेंगे। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे लिखेंगे flower one dot J P G और यहाँ पे लिखेंगे Align, Align लिखा, इसके बाद इक्वल टू और यहाँ पे लिखेंगे राइट, ये राइट लिखा। इसके बाद ये जो सेकंड image है, ये देखो I M G S R C flower three वाली image है, इसको हम करेंगे लेफ्ट साइड। तो ये यहाँ पे इसको डिलीट किया और यहाँ पे Align लिखेंगे, Align, इसके बाद इक्वल टू, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे लेफ्ट, ये लेफ्ट कर दिया। तो ये देखो फ्लावर वन, इसकी हमने यहाँ पे Align कर दिया है राइट और यहाँ पे ये देखो फ्लावर थ्री, इसको Align कर दिया है लेफ्ट। इसके बाद यहाँ पे हम फाइल पे जाएंगे और इसको यहाँ पे सेव कर देंगे। ये सेव कर दी। सेव करने के बाद अब हम इसकी आउटपुट देखेंगे। तो आउटपुट देखने के लिए यहाँ पे हम इसको रिफ़्रेश करेंगे। ये देखो यहाँ पे रिफ़्रेश किया। रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो फर्स्ट वाली जो image थी ये राइट साइड हो गई और ये सेकंड वाली जो image थी ये लेफ़्ट साइड हो गई। तो इस तरह से यहाँ पे हम image में Align एट्रीब्यूट का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि Images को इंसर्ट कैसे किया जाता है और इसके जो एट्रीब्यूट्स हैं इनका image में यूज़ कैसे किया जाता है, इसके बारे में सीखा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।